इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल ऐप की जो सेटिंग्स होती है उसके अंदर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन होता है। तो बेसिकली इसकी सेटिंग्स हम कैसे करें, तो वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप प्रोफाइल के ऑप्शन पे जाएं, सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाएं एंड यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है एंड प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी दिख जाता है, इसे ओपन कर लें। यहाँ पर है ऐड personalisation, इस पर क्लिक करें एंड यहाँ पर देखिए पर्सनलाइज एड्स ऑन है। आप चाहें तो इसे ऑफ भी कर सकते हैं यहाँ पर, लेकिन अभी पर्सनलाइज ऐड ऑन है। पर्सनलाइज ऐड का मतलब क्या होता है, देखिए जो भी चीज़ आप गूगल में सर्च करते हैं, जिस भी तरीके की वीडियोस आप देखते हैं, उसी तरीके के एड्स आपको दिखाता है गूगल, एड्स जो भी आपको आते हैं, ठीक है। तो अगर आप बंद करना चाहते हैं, पर्सनलाइज ऐड आपको नहीं चाहिए तो आप बंद कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका जो भी इंफॉर्मेशन है, आपकी एज है, जो लैंग्वेज है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी। एंड यहाँ पर रिलेशनशिप, आप सिंगल हैं, मैरिड है, क्या है, आप उस पर क्लिक करके इस तरीके से वेरीफाई कर सकते हैं। तो आपको उसी तरीके की एड्स आएंगी। अब हाउस होल्ड यानी आपकी इनकम हाई है, मॉडरेट है या एवरेज है, तो जिस तरीके की आपकी इनकम है उस तरीके की सेट कर लें और वेरीफाई हो जाएगा अपने आप। फिर उस तरीके की ऐड आपको यहाँ पर आएंगी। एंड यहाँ पर एजुकेशन, तो आपकी क्या एजुकेशन आप वो सेलेक्ट कर लें एंड उसके बाद उसी तरीके की आपको यहाँ पर एजुकेशन से रिलेटेड एड्स आएंगी। एंड आप किस सेक्टर में काम करते हैं, सेक्टर चुन लें। तो यहाँ पर हर चीज़ दी हुई है, आप अपनी मर्ज़ी से उसे सेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको एड्स उसी के अकॉर्डिंग गूगल में आएंगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।